Hi everyone, I am Garima and welcome to my channel तो आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ एक होम बेट उप्टन शेयर करने वाली हूँ जिसमें कि मैं बहुत सारी चीज़े एड़ करके उप्टन बनाऊंगी तो अगर आपके चेरे पर बहुत ज़्यादा hyperpigmentation की problem है या फिर बहुत सारे scars है या फिर आपके skin बिल्कुल भी glow नहीं है बहुत ज़्यादा dull है तो ये उप्टन लगाने से आपकी skin बहुत ज़्यादा glow हो जाएगी और आपके चेरे से hyperpigmentation की problem है और sports की problem है तो आपके skin पूरी तरह से clear भी हो जाएगी लेकिन आपको continue रहना पड़ेगा कम से कम दो महीन ही से लगाना पड़ेगा और साथ में एक खूब सारा पानी भी पीना है आपको तब ही आपकी skin जो है वो glow करेगी अच्छे से और healthy दिखेगी और clear दिखेगी क्योंकि पिंपल्स और स्कार्स होने का एक रिजन यह भी होता है कि आप अच्छे से पानी नहीं पीते और कम पानी पीने से आपकी body dehydrated हो जाती है और इसकी विज़े से आपकी skin डल और dry दिखती है तो पानी भी पीजिए अच्छे से और healthy diet भी लीजिए और साथ में यह उपटन लगाई है आपको definitely फर्क समझ में आएगा लेकि वीडियो शुरू करने से पहले आप प्लीज मेरा चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लिजिए और बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा ताकि आपसे मेरी कोई वीडियो मिसना हो जाए तो चलिए अब भी ना किसी देरी के वीडियो शुरू करते है और यह उटन बनाने के लिए मैं 4 टेबल स्पून औरेंज पील पाउडर लूंगी उसमें बहुत ज़्यदा विटामिन C होता है एंटियोक्सिडेंट होता है जो कि इसकिन के को लेजन प्रोड़क्शन और एल इसकिन को बहुत अच्छे से हाइड्रेट करता है दाग दबों को खतम करता है पिंपल्स को आने नहीं देता है अब मैं 4 टेबल स्पून लिकोराइस पाउडर या फिर मुलेठी पाउडर मिक्स करने वाली हूँ तो मुलेठी जो होता है वो इसकिन इंफेक्शन को दूर कर करती है पिंपल्स और एकने नहीं आने देती है और मैं यहां पर 4 टेबल स्पून रोज पाउडर मिलाने वाली हूँ और रोज वहीं बहुत ज़्यादा विटामिन सी होता है एंटी ऑक्सिडेंट होता है जो कि को बूस्ट करता है साथी दाग दबों को खतम करने का काम करत है और साथी अगर आपको बहुत ज़्यादा पिंपल्स और एकने की प्रॉबलम है तो इसमें मैं नीम पाउडर भी एड़ करने वाली हूँ जो कि आपके चेहरे से पिंपल्स और एकने को हमेशा के लिए खतम करेगा अगर आव इसे रेगलर यूज करेंगे तो इसी बात क एक्स्टा ओयल जब एपसर्प कर लेगा तो क्लॉग पोर्स नहीं होंगे तो ब्लैक हेड वाइड और पिंपल्स एकने की प्रॉबलम नहीं होगी तो यह चेहरे को क्लीन करने का काम करता है अब मैं यहां पे वन टेबल इस्पून टर्मरिक लोंगी और मैं यहां पे और ग तो अपने हिसाब से मैं क्वांटिटी लेगे एक च्छोटी सी कर्टोरी में या तो आप गुलाब चल के साथ मिक्स करके पेस्ट बनाइए या फिर रौग मिल्क के साथ या फिर योगर्ट के साथ जैसा आपको जो सही लगता है आपके इसकिन को जो सोट करता है आप उसको mix करके paste बनाईए और अपने चेहरे पे अपलाई करिए तो मैं यहां पे आप लोगों को paste बना के और साथ ही अपने चेहरे पे लगा के भी दिखाऊंगी तो मैं यहां पे 2 टेपली स्पून ले रही हूँ क्योंकि मैं अपने नेक पे भी लगाती हूँ तो इसलिए मैं यहां पे 2 टेप प्ली स्पून के करीब ले लूँगी और फिर उसके बाद या तो आप इसमें गुलाब जल मिक्स करें या तो नार्मल सा वाटर भी मिला सकते हैं तो मैं यहां पे रॉव मिल्क ले लूँगी और अच्छा सा एक पेस्ट बन जाए तो हमको उतना ही लेना है और मैं इसको पांच मिनट के लिए छोड़ देती हूँ सेटल होने के लिए थोड़ी दिर में अच्छे से जो सारे पाउडर हम लोगोंने मिक्स किया है वो एब्सॉर्ब कर लेता है और फिर उसके बाद हम लोगों को लगता है कि थोड़ा सा और दूद डालना चाहिए तो हम लोग थोड़ा सा और डालेंगे नहीं तो हम लोग इसी को अपने क्लीन फेस पे चेहरा क्लीन होना चाहिए अप्लाए कर लेंगे all over face and neck और फिर हम लोग 20 मिनुट के लिए वेट करेंगे तो ये उप्टन बहुत ज़्यादा amazing है अगर आपकी शादी होने वाली है या फिर आपके घर में किशी की शादी है और आप चाहते हैं कि आपके skin जो है वो flawless देखे, बहुत एक glowy clean clear दिखे तो इस उप्टन को आप 2-3 महिने पहले से लगाना शुरू करिएगा और week में दो बार लगाएगा और आपको result आपको खुदी दिखेगा कुछ दिन के बाद और मैं बहुत सारी skin care related वीडियो और भी लाने वाली हूँ अपने चैनल पे और मैंने बहुत सारी वीडियो शेयर भी की है तो आप मेरी वीडियो जरूर चेक करिएगा और अभी तक अपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं के है तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजेगा क्योंकि अगर आप मेरी वीडियो फॉलो करेंगी तो डेफिनेटल आपके लिए बेनिफिशिल होंगी क्योंकि मैं पहले खुद भी ट्राइ करती हूँ अपनी सारी रेसिपीज फिर मुझे अच्छा रिजल दिखता है तभी मैं शेयर करती हूँ आप लोगों के साथ और आप देख सकते हैं अपने ट्रकने के बाद मैंने अपना चेहरा क्लीन कर लिया है और मेरे चेहरे भी कितना सारा ग्लोव आ गया है यह बिल्कुल भी नैच्रल ग्लोव है तो यह थी आज की वीडियो और मुझे उमीड है कि आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आई होगी और अगर आप फिटर में मेरी वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर लिजे मेरे चैनल को और मेरी वीडियो उसको अपने फ्रेंड फैमली में भी शेयर करिएगा ताकि उने भी बेनिफिट मिल पाए और अब मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई and stay happy